दोस्तों नमस्कार, Pandey Guruji चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग देखेंगे जीएस पार्ट से कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और उस क्वेश्चन से आपको बताएंगे कि एक क्वेश्चन में आप मल्टीपल क्वेश्चन कैसे बन सकते हैं, बना सकते हैं। तो आप बने रहिए इस वीडियो में हमारे साथ, आपको बताएंगे कि General Science से क्वेश्चन किस टाइप का आते हैं। तो दोस्तों आपको मैं एक इम्पोर्टेंट पॉइंट बताना चाहता हूं कि जो कि मैं पहले भी बता चुका हूं, क्योंकि यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि सामान्य विज्ञान और जनरल अवेयरनेस है। सामान्य विज्ञान में में आपको दस टेंथ स्टैंडर्ड का Physics, Chemistry और Biology से क्वेश्चन आएंगे। तो आप जनरल नॉलेज जैसे क्वेश्चन होते हैं जो ज्योग्राफी, हिस्ट्री, सो इससे जो रिलेटेड क्वेश्चन होते थे तो उसको आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आप अभी भी उसको पढ़ रहे हैं तो आप उसको बंद कर दीजिए, क्योंकि रेलवे ने इस बार एग्जामिनेशन में बहुत ही पैटर्न चेंज किया है। क्योंकि उन्होंने पहले जीके सेक्शन आता था जो कि बहुत ही टफ होता था, और हिस्ट्री से, ज्योग्राफी से, सभी से कहाँ पे कौन सा डेट पूछा जाता था। तो इस बार रेलवे में एग्जामिनेशन में सामान्य विज्ञान को सिर्फ रखा हुआ है और जनरल अवेयरनेस को हुआ है, जो छः महीने के अंतराल में जो भी कुछ घटनाक्रम होता है इंडिया में तो उसके रिलेटेड कुछ क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें विज्ञान से रिलेटेड हो, खेल कूद से, सांस्कृतिक व्यक्ति से रिलेटेड हो, अर्थशास्त्र से रिलेटेड हो, राजनीतिक से रिलेटेड हो। तो आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। मैं आपको जल्द ही दूसरे पार्ट समा, सामाजिक सामान्य जागरूकता विज्ञान पे आपको मैं क्वेश्चन बताऊंगा कि किस टाइप का क्वेश्चन आता है। मैं आपको अभी बता रहा हूँ सामान्य विज्ञान से मैं तीनों चैप्टर से, तीनों सब्जेक्ट से लिया हूँ, भौतिकी, रसायन और जीव विज्ञान से कुछ क्वेश्चन लिया हूँ। और उस क्वेश्चन को आप रट लें, आप नोट डाउन कर लें और उस क्वेश्चन से एक क्वेश्चन से आप चार क्वेश्चन बनाने सीखे। तो मैं आपको कुछ ट्रिक्स आइडिया दूंगा, बताता हूँ। तो अभी तक आप हमारे चैनल Pandey Guruji को Subscribe नहीं किए हैं तो Subscribe ज़रूर करें। और मैं यहाँ पे प्लेलिस्ट बना हुआ हूँ हर सेक्शन का, मैथमेटिक्स का, आ, उसका जी जी एस जी के का, रीजनिंग का। आप प्लेलिस्ट में जाइए और वीडियो वन बाय वन देखिए। मैं चार वीडियो मैथमेटिक्स का अपलोड किया हूँ और जी एस जी के का एक वीडियो Physics का है और रीजनिंग का भी है। मैं जल्दी सारे वीडियो आपको प्रोवाइड करूँगा। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं, जीएस से देखते हैं किस टाइप का क्वेश्चन आते हैं। तो General Science, सामान्य विज्ञान, तो सामान्य विज्ञान से सबसे पहले आपको जो क्वेश्चन आएंगे वो मैं बेसिक में टेंथ लेवल का आएंगे, आपको कोई एडवांस लेवल पे पढ़ना नहीं है। तो सबसे पहला हम लोग क्वेश्चन देखते हैं कि कौन सी गैस गोबर गैस कहलाती है। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि गोबर गैस बनाते हैं गांव में, गोबर को डाल के उसको गैस बनाया जाता है, तो उसको बोलते हैं मीथेन गैस। तो यहाँ से इस टाइप का क्वेश्चन और आ जाता है कि आ, मीथेन गैस किससे बनती है, तो ऑप्शन दे सकता है तो आ, गोबर गैस, मीथेन गैस को और कौन सा गैस कहते हैं, आ, गोबर गैस। तो इस टाइप का मतलब जो मीथेन गैस जो होता है वो किससे बनता है, कौन सी गैस से कहलाती है, गोबर गैस से कहलाती है। तो इस टाइप का आप मल्टीपल क्वेश्चन पूछ सकता है, आपको कोई भी क्वेश्चन को इधर से उधर घुमा सकता है। तो आपको जब क्वेश्चन का आंसर याद रहेगा तब भी आप क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। दूसरा कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं कि शरीर के संतुलन के लिए मस्तिष्क का कौन सा भाग उत्तरदायी होता है, वो है सेरिबेलम। जो शरीर को संतुलित करता है, संतुलन करता है, वो उसके मस्तिष्क के डिफरेंट डिफरेंट भाग होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट पार्ट होते हैं। जो एक पार्ट जो उत्तरदायी होता है, मीन्स उसका रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है, तो उसको क्या बोलते हैं, सेरिबेलम। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन बन सकता है कि सेरिबेलम का क्या वर्क है, सेरिबेलम क्या कार्य करता है, तो क्या करता है, शरीर के सं, शरीर को संतुलन बनाए रखता है। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है कि कौन सा पोषक तत्व के नीचे जमा होकर, कौन सा पोषक तत्व शरीर त्वचा के नीचे जमा होकर शरीर के ताप को बाहर निकालने से रोकता है, वो है वसा। उसके बाद है धातु और तेल भंडारों का पता लगाने में किसका प्रयोग किया जाता है, रडार तरंगों का। तो यहाँ पे पूछ सकता है कि रडार तरंगों का कार्य होता है तो धातु और तेल भंडारों का पता लगाने के लिए, और कुछ चार ऑप्शन दे दिया जाएगा। तो इस टाइप का यहाँ पे क्वेश्चन बन सकता है। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि मैं आपको सिर्फ टेन क्वेश्चन बताऊंगा, पर टेन क्वेश्चन से आपको minimum thirty to forty question आपको कवर हो जाएगा। तो ये वीडियो को आप शुरू से अंत तक देखें और हो सके तो आप अपनी इस क्वेश्चन को नोट डाउन करने की कोशिश करें, क्योंकि इन फ्यूचर में आप जब एग्जामिनेशन आएगा तो आपको भूल जाने की संभावना ज़्यादा रहेगी। तो उसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन देखें, लुईसाइट क्या है। लुईसाइट क्या है? लुईसाइट एक जहरीली गैस है, जहरीली गैस है। उसके बाद होता है कि विज्ञान, राष्ट्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ स्थित है, क्योंकि ये क्वेश्चन साइंस से है, विज्ञान से है, इसलिए मैं क्वेश्चन यहाँ पे पिक कर लिया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये क्वेश्चन का आंसर है वो स्थित है, वो है फरीदाबाद में। उसके बाद है जीवों के क्लोन तैयार करने में वैज्ञानिक पद्धति का क्या नाम है? क्लोन मीन्स क्या होता है कि जीवों का क्लोन तैयार किया जाता है, मीन्स हम शकल मीन्स सेम टाइप का जीव को तैयार किया जाता है, उस पद्धति का नाम क्या है? तो उसमें क्लोन में क्या होता है, पद्धति का भी नाम जो दिया गया है वो क्लोनिंग ही है। तो ये पद्धति का नाम है क्लोनिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस पोषक तत्व की कमी से माइक्रोस्टिक एमोनिया नामक रोग होता है? वो है फॉलिक एसिड। मीन्स जो भी पोषक तत्व होता है उसकी कमी से एक बीमारी होता है जिसका नाम है माइक्रो माइक्रोसिस्टिक एनीमिया नामक रोग होता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन बन सकता है कि फॉलिक एसिड से की कम से की कमी से कौन सी बीमारी होता है, तो आप आंसर दे सकते हैं कि माइक्रोसिस्टिक एनीमिया। उसके बाद है कार्बन यौगिक यूरोट्रोपिन का उपयोगिता मुख्यतः किस कार्य में होता है? तो जो एक कार्बनिक यौगिक यूरोटॉपिक का उपयोग जो होता है वो मुख्यतः मूत्र रोगों के उपचार में होता है। जिसको मूत्र रोग का कोई बीमारी होता है जो उसको रोग को ख़त्म करने के लिए जो यूज होता है उसको बोलते हैं कार्बनिक यौगिक यूरोटॉपिन। भोजन में उपस्थित एंजाइम अम्ल का उत्सर्जन के रूप में होता है, तो ये जो रूप में होता है वो होता है हिप्यूरिक अम्ल के रूप में। तो यहाँ पे क्वेश्चन हो बन सकता है हिप्यूरिक अम्ल के रूप में क्या होता है, तो होता है भोजन में उपस्थित एंजाइम अम्ल का उत्सर्जन करने के लिए यूज होता है। तो दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको टेंथ क्वेश्चन में ही दिया हूँ, क्योंकि कुछ लंबा वीडियो हो जाएगा तो आप क्वेश्चन को याद नहीं रख सकते हैं। तो डेली दस दस क्वेश्चन को इकट्ठा कर जाइए, आप बूंद बूंद से बैंक आपको घड़ा भर जाएगा और आप एग्जाम क्लियर कर लेंगे। तो दोस्तों मैं आपको फिर से रिपीट करना चाहता हूं कि आप जीके सेक्शन पे नहीं जाएं और टाइम वेस्ट अपना नहीं करें। तो ये वीडियो के देखने के लिए धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।